और वहीं ग्वालियर, चंबल, बुंदेलखंड में खाद का संकट कम नहीं हो रहा और पहले डीएपी के लिए लंबी लंबी लाइनें लगी और अब किसान यूरिया के लिए भटक रहा है और वो भी समय पर नहीं मिल पा रहा है और खाद वितरण केंद्रों पर किसानों की लाइन लगी रही और खाद न मिलने से नाराज किसान नई दिनों से जगह जगह प्रदर्शन भी कर रहे हैं और भिंड, सागर, मुरैना, गुना, अशोकनगर में किसानों ने खाद के लिए चक्का जाम भी किया और वहीं सागर में किसानों ने पटरियों पर बैठकर रेल तक रोक दी। और हरिपुर गांव के किसान अतुल लुम्बा ने बताया कि अमूमन नवंबर महीने में डीएपी की जरूरत थी और अक्टूबर के अंतिम हफ्ते में खेतों में सिंचाई कर बोवनी के लिए तैयार की जाती थी। इसके बाद डीएपी की आवश्यकता होती थी, लेकिन इस साल अक्टूबर के मध्य में बारिश हो गई और इन इलाकों में एक ही दिन में कई इंच तक बारिश दर्ज की गई और बारिश होने से खेतों में नमी आने से खेत बोवनी के लिए तैयार हो गए और इसी वजह से किसानों को डीएपी की जरूरत अक्टूबर में ही पड़ गई और यही वजह रही कि खाद की उपलब्धता नहीं हो पाई और कृषि विभाग ने नवंबर में जरूरत के हिसाब से ऑर्डर लगाए हुए थे और वहीं उधर अक्टूबर के मध्य में ही जिन किसानों ने फसल की बोवनी खरीदी थी, अब उन्हें यूरिया की जरूरत भी जल्द पड़ गई और उनकी फसलें चार से पाँच इंच तक बढ़ गई है और किसानों ने फसलों में पानी देना भी शुरू कर दिया। और यही सबसे सही समय होता है यूरिया का छिड़काव करने का और पानी के साथ ही वो घुल जाता है और सही परिणाम देता है। सूखे खेतों में अगर यूरिया डाला जाए तो वो घुलता नहीं है और उसका कोई उपयोग नहीं रह जाता। यही वजह है कि किसान अब यूरिया के लिए भटक रहे हैं। राज्य सरकार ने बुधवार को तेरह आईपीएस अफसरों के तबादले किए और इनमें भिंड जिले में ई कॉमर्स कंपनी अमेजॉन के खिलाफ गांजा सप्लाई मामले में कार्रवाई करने वाले मनोज कुमार सिंह का भी नाम है और उनकी जगह शैलेंद्र सिंह चौहान को भिंड की कमान सौंपी गई है। और वहीं बताया जा रहा है कि एसपी की मंत्री अरविंद भदौरिया से भी अनबन चल रही थी और हाल में मंत्री समर्थकों पर पुलिस ने खाद को लेकर हुए विवाद के बाद केस दर्ज किया था। और इसके अलावा आईपीएस कैलाश मकवाना को पुलिस हाउसिंग कॉरपोरेशन का अध्यक्ष बनाया गया और वहीं सागर एसपी अतुल सिंह को भी हटा दिया गया और उनकी जगह तरुण नायक को सागर की कमान दी गई है और एडीजी विजिलेंस जीपी सिंह को हटाकर सुषमा सिंह को कमान दी गई और गृह विभाग द्वारा बुधवार को देर शाम तबादला सूची जारी की गई और भिंड के नए एसपी शैलेंद्र सिंह चौहान साल 2012 बैच के आईपीएस हैं और शाजापुर, भोपाल नॉर्थ, खरगोन एसपी रह चुके हैं और उनकी खासियत स्मार्ट वर्किंग के साथ जनसंवाद करना है और निष्पक्षता से काम करते हैं। और सागर के नए एसपी तरुण नायक साल 2009 बैच के आईपीएस हैं और वर्तमान में सेनानी सातवीं वाहिनी विसब्बल में कमांडेंट रहे और फील्ड में अच्छी पकड़ रखते हैं और गुना एसपी रह चुके हैं।
और वहीं मध्य प्रदेश के करीब चालीस हजार बैंककर्मी 16 और 17 दिसंबर को हड़ताल पर रहेंगे और इससे राज्य की 7000 ब्रांचों में दो दिन तक ताले लटके रहेंगे। और भोपाल में 300 ब्रांच है और 5000 बैंककर्मी इस हड़ताल में शामिल रहेंगे और वो बैंकों के निजीकरण को लेकर किए जा रहे प्रयासों का विरोध जताएंगे। United Forum of Bank Unions के आह्वान पर यह देशव्यापी हड़ताल रहेगी। और यूनियंस के कोऑर्डिनेटर वीके शर्मा और संयोजक संजीव सबलोक ने बताया कि देशव्यापी हड़ताल में मध्य प्रदेश के सभी बैंकों के अधिकारी कर्मचारी हिस्सा लेंगे। और यूनियंस के कोऑर्डिनेटर शर्मा ने बताया कि सरकार बैंकों के निजीकरण को लेकर लगातार प्रयास भी कर रही है और इसका देश भर में विरोध भी किया जा रहा है, इसलिए 16 और 17 दिसंबर को हड़ताल करके सरकार को चेताएंगे। अगर सरकार ऐसा प्रयास नहीं रोकती है तो आगे भी अनिश्चितकालीन हड़ताल पर जा सकते हैं। और बैंक हड़ताल के बाद 18 दिसंबर को शनिवार है और ऐसे में ज्यादा काम नहीं होगा और 19 दिसंबर को रविवार होने से बैंक की छुट्टी रहेगी और ऐसे में लोग हड़ताल से पहले अपने जरूरी काम निपटा लें।